तुलसी तीर्थ रामवन, जहाँ सुरक्षित है करोड़ों हस्तलिखित Ram Naam. ऐतिहासिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, प्रगतिशील तुलसी तीर्थ रामवन बुंदेलखंड का अलौकिक, वैभवपूर्ण रामचरितमानस के आधार पर विकसित पावन एवं पुण्य आधुनिक तीर्थ है। विशाल रामवन पहुँचते ही रामवन का विशाल प्रवेश द्वार दिखाई देता है। द्वार पर पहुँचते ही मन में तुलसीदास जी की स्मृति ताज़ा हो जाती है। द्वार के अंदर प्रवेश करने पर दाईं ओर तुलसी संकीर्तन भवन, उसके सामने तुलसी तीर्थ का कार्यालय है और बाईं ओर तुलसी संग्रहालय है। थोड़ा आगे बढ़ते ही वीणा विनायक चौक में पहुँच जाते हैं, जहाँ पर सरस्वती एवं गणेश जी की मूर्तियों के दर्शन होते हैं। वाणी विनायक चौक के बाद भवानी शंकर चौक आता है। इस चौक का निर्माण मानस के दूसरे श्लोक के आधार पर किया गया है। एक भारी भरकम शिवलिंग जिस पर भयंकर काला नाग अपना फन फैलाए बैठा हुआ है, एक विशाल जलहरी पर दिखाई देता है। सामने पहुँचने पर शिवलिंग के उदर में स्थान बनाकर अर्धनारीश्वर भवानी शंकर की सुंदर और कलात्मक मूर्ति के दर्शन होते हैं। इसके बाद गुरु चौक मिलता है। यहाँ मानस के तीसरे श्लोक का साकार रूप देखने को मिलता है। यहीं से बाईं ओर दृष्टि डालने पर तीन चार शांति कुटीरों के दर्शन होते हैं। इन कुटीरों के पीछे तुलसी ताल है। रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने मानस सर का बहुत विस्तार से वर्णन किया है। रामवन में मानस सर का साकार रूप दर्शाया गया है। पूरा सर स्वातिकार बना है। सर के चारों ओर चार घाट हैं। मानस सर के पूर्व घाट पर, जिसका नाम गऊ घाट है, जहां तुलसी मंडप की रचना की गई है। मंडप के अंदर तुलसीदास जी की भव्य प्रतिमा स्थापित है। ठीक इसी के सामने शिव मंदिर है। इस मंदिर में दत्ता श्रोता के रूप में शंकर जी और पार्वती जी विराजी हैं। इस मंदिर में जो शिवलिंग स्थापित है वह उमा महेश्वर नर्मदेश्वर लिंग है। यह सिद्ध लिंग है। मानस सर के मर्दाना घाट पर भारद्वाज मुनि राम कथा का अमृतपान करा रहे हैं। महिला घाट पर भुसुंडी मंडप बना है। मंडप में वक्ता श्रोता के रूप में काक भुसुंडी और गरुड़ की मूर्तियां हैं। मानस सर से आगे चलने पर चित्रकूट की पंचवटी बनाई गई है। यहाँ पर सती अनसुईया जी ने सीता जी को पतिव्रत धर्म का आदेश दिया था। अत्रि आश्रम के समीप ही एक सुंदर पहाड़ी बनाई गई। इस पहाड़ी की उत्तरी गुफा में चंद्रमा की मूर्ति है। पहाड़ी के ऊपर पूर्व मुख पर दत्तात्रेय बैठे हैं तथा पश्चिमी गुफा में दुर्वासा मुनि पधारे हैं। अत्रि आश्रम से चलकर हम सरभंग आश्रम पहुंचते हैं। महर्षि सरभंग की कुटिया खाली है, क्योंकि वे तो योगाग्नि द्वारा तन छोड़कर भगवान में लीन हो रहे थे। कुटिया के बरामदे में भगवान श्री राम जानकी और लक्ष्मण की मूर्तियां खड़ी हैं।
सामने योगासन में बैठी हुई महर्षि की अग्नि समर्पित मूर्ति दिखाई है। सरभंग आश्रम से पश्चिम की ओर जाने पर एक विशाल चौड़े और ऊँचे चबूतरे पर श्री मारुति भगवान है। इसी मंदिर के सामने राम नाम मंदिर है, जिसमें करोड़ों राम नाम सुरक्षित रखे हुए हैं। इस मंदिर की परिक्रमा करने से बड़े पुण्य की प्राप्ति होती है। तुलसी तीर्थ रामवन के अतिरिक्त पूरे देश में ऐसा राम मंदिर कहीं नहीं है। राम मंदिर में बाईं ओर जाने पर अंदर भुजा वाहिनी दुर्गा मंदिर है। इस मंदिर के उत्तर में जाने पर खड़े हनुमान जी के दर्शन होते हैं। ईंटों से बनी हुई दीवार के विशाल घेरे के अंदर केंद्र स्थान पर लंबे चौड़े चबूतरे के ऊपर 10 फीट ऊँचे अधिष्ठान पर 26 फीट ऊँची यह मूर्ति है। बड़े हनुमान जी के प्रांगण के चारों ओर जो पक्का परकोटा है, उसमें दीवार के सहारे मूर्त मानस के रूप में किष्किंधा कांड लिखा गया है। इस कांड में कुल 48 पृष्ठ हैं। इनमें से 11 पृष्ठ मूर्तियों के रूप में हैं। पृष्ठ 31 चित्रमय पृष्ठ है तथा सादे छह पृष्ठ हैं। इसी परकोटे की शेष दीवारों में सुंदरकांड को भी मूर्तिमान किया गया है। इसके उपरांत हम भवानी चौक में आते हैं। यहाँ पर तुलसी उद्यान है। उद्यान के मध्य भाग में मातृ मंदिर है। मंदिर में श्री माता जानकी जी सिंहासन पर विराजमान है। साथ ही हाथ जोड़े गोस्वामी तुलसीदास जी बैठे हुए हैं। इस तरह पूरी यात्रा के उपरांत पुनः विनायक चौक आ जाते हैं। तुलसी तीर्थ रामवन परिसर में ही तुलसी मानस संग्रहालय है, जो कि सन 1978 से राज्य पुरातत्व मध्य प्रदेश को दान कर दिया गया। इसीलिए इसका नाम शासकीय संग्रहालय हो गया है। वर्तमान में शासकीय संग्रहालय रामवन में कुल 2170 पुरावशेष संग्रहित हैं। पाषाण प्रतिमाएँ, ताम्रपत्र, लेख, धातु प्रतिमाएँ, सोने, चांदी एवं तांबे के सिक्के यहाँ सुरक्षित हैं। यह पुरावशेष सतना मध्य प्रदेश ज़िले के भरहुत, भुमरा, उचेहरा, दुरेहा, खोह, जसो, अमरपाटन, मड़ई, बाबूपुर, भटूरा, नरोपहाड़ी, सरिया टोला, सज्जनपुर से शहडोल ज़िले के गुरगी से, छतरपुर ज़िले के खजुराहो से, पन्ना ज़िले के नाचना से संग्रहित किए गए हैं। भीटा उत्तर प्रदेश, बोधगया बिहार व काठमांडू नेपाल से बुद्ध की कांस्य प्रतिमा यहाँ संग्रहित है। शासकीय संग्रहालय रामवन में धार्मिक एवं ऐतिहासिक लगभग अड़तीस हज़ार दुर्लभ ग्रंथ उपलब्ध हैं। संग्रहालय में विश्व का प्रथम डाक टिकट सर्वाधिक उल्लेखनीय है।
तुलसी तीर्थ रामवन सतना मध्य प्रदेश के सतना रीवा रोड पर 15 किलोमीटर दूरी पर सज्जनपुर गांव के समीप दक्षिण की ओर एक किलोमीटर की दूरी पर है। रीवा एवं सतना से रामवन की यात्रा के लिए बसों एवं टैक्सी की पर्याप्त सुविधाएं हैं।
यदि आप अपना टैलेंट BANJARA BEATS के साथ शेयर करना चाहते हैं तो एक मिनट का वीडियो हॉरिजॉन्टल में बनाकर इन नंबरों पर भेजें।
और हाँ, BANJARA BEATS चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें।